हेलो गाइज, आज की वीडियो में हम जानेगे कुछ घरेलू टिप्स के बारे में जिससे हमारा काम बहुत आसान होने वाला है अगर आपके भी घर में इसी तरीके के खाली डिब्बे पड़े हैं तो उसमें एक टिशू पेपर लगाएं अद्रक को साफ करके दोके इसमें रख दें काफी दिनों तक अद्रक फिरिज में फ्रेश रहेगी इसी तरीके से आप धनिया में समेथी पालक साफ करके रख सकते हैं जिससे हमारी सब्जिया काफी दिनों तक फ्रेश रहती है अगर आपके भी घर में डाल या चावल के most gas रहे गी अक्सर हम किसी सबजी में दही का उज़ करते हैं तो हमारा दही फट जाता है तो दही को सब्झी में मिक्स करने से पहले उसमें थोड़ा सा एक चमच बेशन मिक्स कर लें उसके बाद सब्जी में डालें आपकी सब्जी में दही कभी भी नहीं पटेगा ग्रेवी बहुत अच्छी बनेगी कि आप भी जब दूद गर्म करते हैं तो भंगाउने से बाहर निकल जाता और गैस कंदी हो जाती है तो आज हम इस ट्रिक का यूज करेंगे कोई कल्ची या चिम्टा ले लेंगे उसे भंगाउने के ऊपर रख देंगे तो दूद तो ऊपर आएगा लेकिन भंगाउने से बा को फिलेम पर ही गर्म करेंगे